सेवन डेज Loan App वालों ने बहुत परेशान कर रखा है, बहुत गलत गलत बोल रहे हैं, ऊपर से पूरी फैमिली में इज्जत बिगाड़ दी है, बहुत परेशान हूँ। अगर कोई तरीका या आपकी साइड से कोई हेल्प मिल सकता है तो आप मुझे बताएं। अगर आप भी सेवन डेज़ फर्जी Loan App, टका pot, Indigo cash, cash kingdom, lightning rupee, hero rupee, cash land, loan planet से परेशान हैं, आपको धमकियां दे रहे हैं कि आपकी फ़ोटो एडिट करेंगे डर्टी न्यूड पिक के साथ और आपके फैमिली फ्रेंड्स रिलेटिव को भेजेंगे। फैमिली फ्रेंड आपके न्यूड फ़ोटो देख के आपको कॉल करेंगे। इसी तरीके से आपको धमकियां दी जाती हैं कि हमारे डिपार्टमेंट के पास आपके फ़ोन के हर एक डाटा का एक्सेस है, उन्होंने आपके फ़ोन के photos, numbers, details, bank account, gallery, private photos सारा कुछ हैक कर लिया है। अगर आपने पे नहीं किया तो हम आपके ये सारी पर्सनल डेटा डाटा को बेच देंगे, मिसयूज़ करेंगे, सारे कॉन्टैक्ट में लीक कर देंगे। और अगर नहीं आया तो आपकी सभी फ्रेंड इमरजेंसी को कांटेक्ट करेंगे कि आपका सेक्स वीडियो बनाया जाएगा, पॉर्न वीडियो, और सारे कांटेक्ट को भेज दिया जाएगा कि आप सेक्स वर्कर है, प्रोस्टिट्यूट है, टेररिस्ट है, लोन थीफ है, ड्रगर हैं। इस टाइप से आपके फ़ोटोज़ पे मॉर्फ करके लिख के ये आपको डराने धमकाने की कोशिश करते हैं। लेकिन आपको यहाँ सबसे बड़ी पहली चीज़ समझनी है कि ब्लैकमेलर को कभी भी पेमेंट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक बार पे करेंगे ये दोबारा आपसे फिर और उससे ज़्यादा दुगने पैसे की डिमांड करेंगे। ऐसे बहुत से लोग आते हैं कि सर हमने धीरे धीरे हर हफ्ते पे कर करके चलो ये आखिरी होगा, ये आखिरी होगा, लाखों हज़ारों रुपए अपने गंवा दिया और फिर उसके बाद और ज़्यादा मुसीबत खड़ी हो जाती है। तो अब इनसे कैसे बचना है, क्योंकि ये आपको आपकी फ़ोटो को मॉर्फ करेंगे, कॉन्टैक्ट लिस्ट पे भेजेंगे, आप पे दबाव बनाया जाएगा। आपको समझना है कि जितनी भी सेवन डेज़ Loan App है ये कम्प्लीटली बैन है इंडिया में। इनके पास लोन लेने का देने का कोई लाइसेंस नहीं होता है। ये लोन के नाम पे एक साइबर फ्रॉड है जहाँ पे कि आपके डाटा को हैक करके आपको ब्लैकमेल करना और फिर आपसे मुंह मांगा मन मांगा पैसा निकालना, यही इनका मेन बिजनेस है। आपको यहाँ समझना होगा कि आपको इनको पे करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये गैर कानूनी तरीके से भारत में काम कर रहे हैं, गैर कानूनी तरीके से पैसा आपसे वसूल रहे हैं। पे करने के बावजूद आप और ज़्यादा परेशान किए जाएंगे। ये आपके अकाउंट में auto credit करते हैं बिना मांगे, बिना कंसेंट, बिना परमिशन के, जिससे कि हर हफ्ते आपसे उसका दुगना पैसा वसूल चुके, चाहे वो लग लास्ट टका हो, टका पॉट हो, आपका क्रेडिट मुगा हो, कैंडी बे हो, कैश लैंड हो, लोन प्लानेट हो, पैसा होम हो, या फिर क्रेडिट पार्टी हो, लाइटनिंग रुपी हो। तो अगर किसी भी ऐप से आपने लोन लिया है, कम्प्लीटली आप परेशान नहीं हो। इनसे कैसे बाहर निकलना है, अपने बचाव में क्या-क्या प्रिवेंटिव स्टेप आपको लेने हैं, जिससे कहीं से भी आपको ना इनका ब्लैकमेलिंग का ना कांटेक्ट में फ़ोन या मैसेज जाने का, इनके अगेंस्ट कहाँ कंप्लेन करना है, अपने बचाव में क्या-क्या प्रिवेंटिव स्टेप लेना है, सारा कुछ आपको बताया जाएगा। जिस भी ऐप से परेशान है, ऐप का नाम, प्रॉब्लम WhatsApp करें, कंप्लीट हेल्प लें, अपना समय, पैसा और मानसिक परेशानी बचाएं। वीडियो को शेयर करें, बाकी लोग को भी जागरूक करें जिससे कि वो इस फ्रॉड में ना फंसें। अगर फंसे हुए हैं, हेल्प करके कम्प्लीटली इस प्रॉब्लम से बाहर निकलें। वीडियो में बने रहें। बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियोस भी आपके लिए नॉलेजफुल अवेयरनेस से जुड़ी रहेगी।